तो आज बात करते हैं जो स्कालर्शिप है हमारे बच्चे हैं वो उनके स्कालर्शिप जो है कब और किस टाइम अप्लाई करेंगी तो इसमें एक स्केल से लेके ग्यारा आप यह आपको बताता के लूग कि जो आपका विपीएस है यह जो पेसलिप में लगा होगा अगर कोई अप्ग्रेड भी आए तो वह यह कौंट होगा अगर किसी का स्केल प्रमोशन वाला ग्यारा है लेकिन अप्ग्रेड है वो तेरा चोदम है तो उसको इसमें नहीं कौंट किय यह स्केल पेसलिप क्या उसके अवाले से कोवट किये तो समझारी बात पूंगी अगर एक से लेके 11 तक कोई है और उसका जो बच्चा है वो लेता है मार्क 60 परसेंट इतना है तो वो उसको स्कॉलर्शेप पर दिया जाता है वो अप्लाई करने का आहिए इनके लिए वर्ड यूज होता है नीडी और डिजर्विंग इस वीडी या डिजर्विंग स्टूरेंट कौन से वाले एक से ग्यारा के और जो साट परसेंट से नंबर साट परसेंट लें या इससे उपर लें तो वो स्कॉलर्शिप के लिए अप्लाइड कर से होते हैं और स्कालर्शिप की अमोंट कितनी है यह अपना नाइंट टैन प्लास है और ग्रेडुएशन है और तो इस पोस्ट तो इनकी होट है हमारे बाश्ट यहां से स्टार्ट फिश्ट अर इंटर है प्रेडुएशन है और पॉस्ट रेजुटेशन है कि आपको प्तिसदी democratic है और एक से साट तो शेंट नोगत ली अच्छा सर्वेंग का एक बच्छा सर्वेंग अगर आप अब यह जाद चल रही है तो सर्वेंग के लिए एक बच्छा विड़ो और रिटार्ड के दो बच्छे होगा और यह होगा है सलाना स्मेंटर सिस्ट्रम होता है न शे मींचे बाद नहीं मिले बच्छे ने दखला लिया तो उसके जो दो स्मेंटर नोगे पहले तो फिर वह हो जाएंगे फिर छे हो जाएंगे जो आट हो जैंगे इस तरह यह उनकी वीड़ो की बात हो उनके दो बचचे पर दिसक्स नहीं कर रहे हैं उसमें एक अलेदा है स्कूलर्शिप ब या स्कूल की जई आए उसको यह डिसक्स नहीं कर रहें तो यह पहले होता था झाहिए हैफ पॉट फॉड़े सीमाउट होती थी तो अब तो वाप्डा वेल्फेर फट यह मतलब में पहले वाप्डा के पास लिए बादा की पास होता था आप बाकी रिमेनेंग थी वो यदक को रोटा था वह बहुत थोड़ी सी उमोंत है कोई अंडर्ट के साथ से तो इन्हों ने यह वोंत दी है अब किस केल का है ना आप अभी मैं आप से डिला बाज़ दिला बाज़ के लिए अब किस केल का है अब किसलों के टी एक मसाइल थे जब भी को बना बाज़ करता तो अब है अब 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 ने बदाया वरना आपको जो क्लरक्सप्टेन का बदा दिया जिसने जो बदा दिया आप उसके मोटाज है आपके पास कोई और स्वोर्स ही नहीं इन्फर्मेशन का तो आप मैंने पहले करने मेरे दफस्टर आ सकते हैं अगर कोई डिटेल डिसकर्शन का तो दफतर आके करें ज्यादा बेल्टर है इस तरह प्राब्लम आता है किसी बंदे का तो मैरेज ग्रांट का मसला है, कोई इस तरह की चीज़ों का प्रब्लम है, तो हम इसे आपके डिस्केस करें, तो आप जो केस है, बताइएगा, इम्शानला जो है, उसको डिस्केस करते हैं, अगर ऐसी बात है, तो उसको दीखते हैं, ठीक है। ठीक है, और किसी का स्वाल इससरे, उसको बात है, 12 से लेकि, 20 स्थे के लिए 24 से लेकि तक, इसको टेलेंट बच्चे मिलेंट प्रिलियन कोता हैं, उनके लिए होता है और यहां पे इस समझने वाली एक से जो घ्यारा है जैसे आपके बच्चे है यहां तक जो बेटर वेड़ से गेरा कदर आता हैं तो आपके बचे ले जाते हैं 80% मार्क्स या 85% मार्क्स 80% या पास तो उनके लिए क्या हुआ पहली बात है 12-20 वाला जो इंप्लाई है उसका बटा जो है 80% मार्क्स लेगा या उससे ज्यादा तब उसको स्कॉलर्शिप मि का i9 10 घैक तो वीज दास इंटर है तो 25 घार और राव उस अैसिए समय सब्सक्राइम आखिप सब्सक्राइब पुजिशन क्या लाइदा सी को लेता बचा को फ़स्ट की अमून है सेक्ट कुजिशन के मूँट है और पोजिशन की मों है कि चलो वह बाद में डिसके सब्सक्राइब अब अगर किसी बच्चे के आपका बच्चा है नाइट एंट में उसके नंबर आए एटी परसेंट इतने आगए एटी परसेंट तो उसको यह बीस हजार मिलेगा जो 60 होते तब ही मिलना था तो जो अगला बीस हजार है उसका हाफ मिलेगा जैनि उसको अगर कोई एक से ग्यारा स्केल का इंपलाई है उसका बच्चा एटी परसेंट या इससे ज्यादा माक्स ले जाता है तो उसको अपने वाली अमोंट और दूसरी अमोंट का हाफ मिलेगा क्लियर ही बाद तो एक बात की थी के सर्विंग एक बचा रिटाइट दो और वीड़ो भी दो बचे अब जब आपने अपलाई करना है कौम कौम सी चीज़ें इसके लिए जरूरी है साथ सबसे ज्यादा ये चीज़ें आपने ख्याल रखना है कि जब अपलाई करना है उसक लिए कौम कौम सी चीज़ें साथ जरूरी है अपने सबसे पहले जो है कि अ कि आप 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 आपने ये बड़ी इंपॉर्टेट चीज़ है आप ये एड़्वाटर ने एक पेस में तब्दीली की है है कि आप कोई भी पहले होता था रिक्वेस्ट बना के लगा देते तो अब जो रिक्वेस्ट होगी वहां पर टैरी होगी और मार्किंग होगी बिज़ डेट ये इसलिए कि है ताके पता चले कि केस डिले कहा हुआ है जिस तरह टाइम बाट का इशू आजाता है तो ये केस डिले का होगा है इसको वरिफाइब करने के लिए रिक्वेस्ट जो है वो चलिए सबसे पहले पास अपने रिटन रिक्वेस्ट देनी है कि ये मेरे बचे ने इसमें मार्क लिए हैं मुझे स्कालर्शिप दिया जाए इसके लिए ठीक है उस रिक्वेस्ट को आपने क्या कर कि इंप्लाइब है यह जो बच्चे का वालत है अगर बिटो है तो उसकी वालदा का वालत हो गया तो वालदा का यह सी आने सी काप्टी अटेस्टर्ट चाहिए कि तीसरी बार आफ़ार एक होता है कि कि यह फार्म एक नीचे जो भी आपका स्कूल बच्चे का कालेज है उसका जो है प्रिंसिपल है वहां से ट्रॉब और फिर फार्म एजो है आप मतलका डीडियो डीडियो से भी ट्रॉब लागा डीडियो होता है ड्राइंग डिस्पर्सिंग और एक्सियन होता है उसे भी टेस्ट हो उसके बाद जो है एक टेस्टिड कापी आफजाइट कार्ट है तर्फ कर दूब हैं द्रॉब कि यह तकि अभी जो है तो यह नहीं कम नहीं नहीं है प्रिंटेड फार्म रिंगाए त्विल करना इसके बाद है रिजाट कार्ट जो है आपने वह स्पूल का प्रिंसिपल है वहां से टेस्टेड करवाना है और जार्ट कार्ड में दो चीज़ें आइसा बात कर रहे थे हमने जार्ट कार्ड की बात कर रहे थे प्रिंसिपल मतलका प्रिंसिपल लाइगा वह उसको टेस्ट करेगा उसको फर्दर जो है अब डिडियो जो है उसको प्रिंसिपल से टेस्ट होना जरूरी है और फिर से बताता चलू के वह जो आप नेट से निकालेंगे वह कापी नहीं चलेगी इदर यह मारे परस्ट है भी यह दिखिएगा इदर एक लगाई यह कप्रिक से इस तरह यह रिक्वेस्ट है यह रिक्वेस्ट है यह डैरी होई हो प्रापर प्रेस्ट आप हाथ से लिख सकते हैं और इस तरह पूंपूट से लिखेंगे यह उसके वालत का सब्सक्राइब करें और एक और चीज़ बच्चा जो है उसका वे फार्म चाहिए है इसके दो पेज़ेस्ट यह से करवाने और एक्सियंस आप से भी आपने डीडियो जो है कोई भी डीडियो आपका जो हुआ आप जहां से आप से आपने करवाना है कि तर अच्छा यह फार्म ही आगया तो उसके पास लिस्ट आप फैमिली मैपर्स आपके कितना बच्चे हैं पूरी फैमिली की एक लिस्ट रहा है वह आपकी आपका स्थी और टेस्ट कर दें वह आपने साथ प्रवाइड कर लिए कि उसके लाबावा एक सेटिकेट आपने देना है जो मैंने लिखा है कि इस जो साल में एक बच्चे का सर्वेंग का एक बच्चे का होगा और पहले आपने किसी बच्चे का नहीं लिया हूँ आपने बताना है इसकी बारत चार्ट सी है इस सेटिफाइड दैट मिस्टर फलाव फलाव इस अप्लाइंग फर्स्ट टाइम फार स्कॉलर्शिप आप टैंथ क्लास प्रम वाप्टा वेल्फर फंड डियूरें फरनेंशल यह उस फनेंशल एर की बात होती है साल के अंदर फर्स्ट टाइम आप अप्लाई कर रहे हैं यह भी आपने एक सर्टिस्टेटर देना है यह वह अन्याइद और आप यह यह अन्याद करते हैं और फिर उसी को तरवा के यह नहीं चलेगी इसकी जगहाँ प्लापी चलेगी कि यह जो इदारे को इदारा प्रापर बेहिता है बोर्ड इशू करता है नेट से कापी आपने नहीं पेजिए और यह टेस्ट दिर्वानी है मतलका प्रिंसिपल से किसे प्रिंसिपल से टेस्ट करवानी है आज अगर कि यह सैलरी स्लिक होगा और उसके उपर आपका स्केल लिखा होगा वह करेंगे अगर वहां के इलावन लिखा हुआ है तो आप इसी केटेगरी में हैं अगर वहां पे ट्वैलियर थर्टीन है तो फिर आप नेश्ट केटेगरी में जी यह था अशार सा स्कालर्शिप से लेटर अच्छा इसमें एक चीज हमने भी मिस कर दिया अगर किसी की पोजीशन आती है फर्स सेकंड थार्ड उसके लिए ज् अगर आपके बच्चे की पहली पुजीशन आती है बोर्ड में से या युनिस्टी है तो आती है ऐसे हुआ है अच्छा और कोई स्वाल आप लों का इससे लेकर और एक बात याद रखने हैं जो सर्वेंग इंपलाई होंगे हमने केस यार्पी के तुरूब देंगे कि यार्पी साफ्वेर जो है एंटरप्राइज रिसोर्स प्लैनेक उसके थूआ अपन किवाना है और उसकी जो लेटर्स के ऊपर वोज आईडी लिखियो स्टार्ट अब आप लों का कुई स्वाल है इसकी जिस्टिफिकेशन होती है अब जिस्टिफिकेशन दे दें कि इस वज़े से ले हुआ है तो वो ब्लाइज किया जा सकते यह नहीं के वो बिलकली जब आइम बार्ट हो गया है तो बिलकली नहीं किंसेडर करेंगे इसको कुई एक पाँ पड़ा के उसको एक दफार टेस्टर होजे और नाइन साथ कुछ है तो इसका उसके आप पुछताते हैं नहीं है रिक्वेस्ट बेच के कुछ सरो मतलब हम दुगत इसके हैं है कि यह सारे कागज इस्लिए बनाए गयें है ताकि फराड को कि पर ऐस्तिश्ट आप अब तो फराड वाला काम सर्त हो कि यह वक्त के साथ साथ आपको मैनुली नहीं चाहिए होगा मैनुली खतम हो जाएगा लेकिन अभी स्टार्ट है अभी स्टार्ट है इन्शाइला अभावलेक। इसमिल्ला रखमाद रही मैं आपने लेक्चर को रेवब करता चलूँ दोबारे से की विडियो जो है उनके लिए दो बच्चे और जो रिटार्ड इंपलाइस है उनके भी दो बच्चे और जी इसमें मैंट्रिक नाइन टेंस है जो पहले वाला वापड़ा वेल्फर फंड था उसमें five six classes के लिए होता था लेकर यह नाइन टेंप से स्टार्ट होता है और इसमें मैट्रिक है इंट्रमीडियूट है और पोस्ट वेजूइशन एंड अबाव अच्छा यह नीडी स्टूडेंट की बात की थी हमने नीडी स्टूडेंट एक से ग्यारा स्केल वाले जो इंपलाइज हैं उनके बच्चे अगर सिक्सी परसेंट मार्क स्कूर करते हैं या इससे वाग तो वो लीजीबल होते हैं स्कालर्शिप के लिए और वनाइन टेंप में 1000,000 इंटरमेडियर 15,000 और ग्रेजिवेशन 30,000 और पोस्ट ग्रेजिवेशन 35,000 अर टेलेंटेट्स की बात की थी के यहे जो हैं यह 12-20 है 12-20 स्केल के जो लोग है उनके जो बच्चे हैं यहां पर एक से बीश लिखा है लेकिन यह बारा से बीस हैं यह नोटिफिकेशन में भी मिस्टेक है 1 से बीस लिखा है लेकिन 12 से बीसके कि लोले यह बारहश से बायज क्लो अनके जो बच्छे रहेगा है वह ए drastically के लिए तो आम। उन्हीं के लिए भी यही हो कि 9-10 के लिए 20,000 और इंटर्मिंडरिस के लिए 25,000 ग्याइशन के लिए 30 और पोस्ट ग्याइशन के लिए 35,000 यहां पर एक चीज़ बताता चलू कि यह एक से 11 स्केल वाले बच्चे अगर वो बच्चे जो हैं इंपलाइस के बच्चे जो हैं वे 80 प्रिशन्ट मार्क्स या इस से बाउ स्कूर करते हैं तो उनको 20,000 वो मिलेगा और नेक्स जो है जो भी अमोट है 9-10 का अगर बच्चा 80 से ज्यादा मार्क्स के और इसका फादर ज और साड़े बारा हजार यहां से मिलेंगे और इसी तरह ग्रेजुएशन का है तो उसको पैंतालिस हजार मिलेंगे यानि बात करने का मतलब यह है कि एक से ग्यारा स्केल वाले इंपलाइज जो हैं उनके जो बच्चे हैं उनको एक तो वह मौन मिलेगी जब एड़ी परसेंट से ग्यार स्कोर करते हैं तो एक नेक्स्ट अमांट का हाफ मेंगा इसके लिए पुजीशन ओर्डर की थी जो वाइड बोर्ड पर नहीं लिख सका तो पुजीशन अगर फर्स पुजीशन आती है मैट्रिक में तो साथ हजार है सेकंड बें पचास हजार है और थर्ड बें च इसी तरह बी एस ची इंगीरिंग एम बीएडीएस है वन लैग फिफ्टी थोजन वन लैग फॉंटिफाव थोजन और वन लैग जी उसके बाद ये इसके साथ चेक लिस्ट जो है वो क्या लगनी चाहिए तो यह आल रही डिसकस कर चुके हैं रिक्वेस्ट आफ एप्लिकेंट को साथ होनी चाहिए अब यह जो रिक्वेस्ट है वो डैरी हो उसमतल का आफ इसे एक बात बताना चाहिए जो भी रिटाइड इ कि इसी भी बेनिफिट के लिए अफ्टर रिटार्मेंट कहां पर अप्लाई करना है वो अक्तर जाते हैं जहां से पर पेंशन ले रहे होते हैं लेकिन ये बात जरूरी नोट कर लें कि जो भी रिटाइड इप्लाई हैं वो जिस दफ्टर से रिटाइड हो रहे हैं अपने benefit भी उसी दफ्तर के तुरू apply करेंगे ना कि वहां से जहां से वो pension ले रहे हैं अच्छे checklist की बात हो रही थी request of applicant है tested copy of cnac है यह imply किया है अगर बच्चा है तो उसका जो है बे फार्म जाए हो होना चाहिए टेस्टड फार्म E साथ है और बे बे फार्म नहीं भी है तो भी काम चल जाएगा अगर बे फार्म बना हुआ है आज कल बे फार्म जरूरी बुनते हैं चोटे बच्चों के भी है तो बे फार्म टेस्टड हो फार्म यह है अभी specimen share करता हूं फार्म यह क्या चीज़ है और result card की tested copy की बात की थी कि जो result card इसकी copy जो है वो मचल का principle से टेस्टड हो उसके बाद डीडीव है उससे जहांसे salary ली जा रही है उससे अब हो तो उसकी salary slip होती है अगर वह retired है तो पीपो बुक को विड़ो है उसकी pension की pension payment order जो पीपो लिए फिर्स्ट नियुक्लाइब यह साथ जलूरी होता है लिस्ट आफ फैमिली मेंबर्स भी साथ अठेच हो कितने फैमिली मेंबर्स है उसके लावा आप शेर करते हैं यह यह फार्म यह है और इसको इस तरह फिल करना है नेम अफ एप्लिकेंट है सेशन अकडेमिक सेशन है डेट आफ बर्थ है इंपलाई नेम है अच्छा इंपलाई नेम डेट आफ एंट्री इन सर्वेस कब वया वैदर फादर इस अलाइव डैड यह सारी चीजें पोस्ट है स्केल अगर रिटायर्ड हुआ है तो ड्यू डेट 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 अव रिटायर्मेंट मार्क्स कितने उटेंड की हैं और टोटल मार्क्स कितने हैं डेट अफ एड्मिशन यह सारी चीजें यहां पर सिगनेचर एंड नेम आफ एप्लिकेंट सिगनेचर आफ फादर मदर गर्डियन और उसके बाद यह सर्टिफिकेट है यह जो एप्लिकेंट जो अप्लाई करेगा जो स्टूडेंट होगा कि यह जो है स्टूडेंट है एप्लिकेंट फ्लाँ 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 स्टूडेंट आफ कलास यहां पे लिखी जाएगी यह जो फीपे की जा रही है पर एनम वो कितनी वो लिखी जाएगी एनुवल एग्रमिनेशन यहां पे जो है स्कूल है वो जो लिखारा है वो जो कालेज है उसका सिगनेचर होने चाहिए और यहां पे Certificate of Head of Office of Applicants Fathers जी यह अगर वो वावड़ा वेलफर फंड में कौ्टिबीशन है उसका भी प्रूफ लगा है और यहां पे जो डीडियो है उसके साइन होने चाहिए और यहां पे किसके साइन होने चाहिए वो जो मतलका स्कूल है या कालेज है उसके प्रिंसिक Thank you so much. Asalaamu alaykum.